नमस्कार दोस्तों, आज मैं आपको हमारे जो प्लांट में तेईस मेगावाट प्लांट है, जो हमारे टरबाइन है, उस पर जो हमारे E A O P emergency auxiliary oil pump की जो हमारी DC motor DC shunt motor हमारी लगी हुई है तो उसके बारे में आपको डिटेल से बताऊंगा, उसको प्रैक्टिकली चला के दिखाऊंगा और उसके कुछ कनेक्शनों के बारे में बताऊंगा। तो आज हमने इसको डिसमेंटल किया है तो आपने देखा है कि इसके अंदर चार फील्ड हैं और चार इंटरपोल हैं। तो इसका हमने अभी जो इसकी मेंटेनेंस करने के लिए खोला है तो इसके अंदर थोड़ी जो मार हमने वेक्टोल मारी है, ये इसका रोटर है, रोटर के ऊपर भी हमने इसके थोड़ी वेक्टोल मारी हुई है, जो यहाँ पे थोड़ा थोड़ा हमें जो स्लीप है उनसे थोड़ी हमें वीक लग रही थी तो उन पर हमने वैक, जो वेक्टोल मारा है। ये आप इसका देख सकते हैं, रोकर लगा हुआ है उसके अंदर, जो चार कार्बन होल्डर लगे हुए हैं हमारे। तो इससे हमारी जो चार चारों पे वायर लगती हैं तो हमारी A one A two B one B two हमारी वायर इस पे कनेक्ट होती हैं। तो वो हमारी मोटर के अंदर जो हमारे कनेक्शन बॉक्स के अंदर जाती हैं। ये चार जो लीडें आप देख सकते हैं, ये हमारे रोकर पे अलग अलग होल्डरों पे लगती हैं इसकी। तो आज हम इसका ट्रायल ले रहे हैं तो इसकी मेंटेनेंस करने के बाद। तो अभी मैं इसके कनेक्शन बॉक्स में आपको कनेक्शन दिखा देता हूँ कि कैसे इसके कनेक्शन किए गए हैं। ये हमारी 5.5 किलो वाट और इसके जो अम्पेयर है वो 50 है और 110 वोल्टेज पे वर्क कर रही है। इसके लिए अलग से हमारा पावर बैंक लगाया गया है, बैटरी बैंक जो 110 वोल्टेज की सप्लाई के लिए चार्जर लगाया गया है कि कभी भी ब्लैकआउट हो, ग्रिड चली जाए या कभी भी इसको सप्लाई की ज़रूरत पड़े, मतलब ऑयल की ज़रूरत पड़े हमारे टरबाइन को, तो उसको ऑयल पहुंचाने के लिए ये इमरजेंसी एक्सलरी ऑयल पंप है। तो उसके बैरिंग ख़राब ना हो इसलिए यह लगाया जाता है कि उसको हर टाइम ऑयल जाता रहे उनके बैरिंगों को। तो ये इसके कनेक्शन किए गए हैं, जो ए वन ए टू आप नीचे देख सकते हैं, रेड वाली वायर फेस दिया गया है और ए वन बी टू को हमारा जो है नेगेटिव दिया गया था। और एफ वन एफ टू पे हमारी जो रजिस्टेंस को चली गई है, F two F one F two की जो फील्ड आप देख रहे थे, यहाँ पे रोकर आपको दिखाया था मैंने, जो ए वन आप यहाँ पे एक राइट साइड के होल्डर में लगी हुई है और बी वन लगी हुई है लेफ़्ट साइड के होल्डर में। तो बी वन के बिल्कुल सामने वाला जो होल्डर लगा हुआ है बिल्कुल अपोजिट उसके, तो उस पर बी टू वायर लगी हुई है। जो ए वन के बिल्कुल अपोजिट लगा हुआ है उसमें ए टू की जो वायर लगी हुई है। और इसके अंदर जो हमारी शंट जो सॉरी इंटरपोल लगे हुए हैं तो उनको भी इसके साथ ही सीरीज़ में ले लिया गया है। तो आज हमने इसका ट्रायल लिया है। यह बहुत ही ख़ास मोटर है, इसके अंदर बहुत ही संभाल के इसको खोलना पड़ता है और रोकर को काफ़ी देख के खोलना पड़ता है। तो बारीक वायर जो आप देख सकते हैं वहाँ पे लगी हुई है एफ वन एफ टू पे, ये हमारी जो बड़े वाली फील्ड थी उनकी है और इंटरपोल के लिए हमारी उसी जो हमारी रोटर है, उसी के साथ उसको सीरीज़ में ले लिया गया है। तो हमारी ये DC shunt motor है, काफ़ी खास मोटर है ये। एक हमारे जो तेईस मेगावाट प्लांट है उसमें ये है ये। तो ये आप कनेक्शन प्लेट देख सकते हैं इसकी। तो इसकी जो नेम प्लेट है क्रॉम्पटन ग्रीव्स की यह मोटर है, DC shunt motor है। और इसकी आर्मेचर वोल्टेज एक सौ एक सौ दस वोल्ट है, आर्मेचर एम्पेयर फिफ्टी, फील्ड वोल्टेज एक सौ दस, फील्ड एम्पेयर कूलिंग और इसकी जो एम्पेयर है, ड्यूटी है, सब कुछ इसके ऊपर लिखा हुआ है। तो यह काफ़ी खास मोटर है, इसकी मेंटेनेंस करने का काफ़ी बहुत ही रेयर केस है। इसके कनेक्शनों के बारे में बहुत ही कम लोग जानते होते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें।